नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है परमजीत सिंह और मेरे चैनल का नाम है electrical hit channel. और आज हम दोस्तों इस वीडियो को आप पूरा देखें। इस वीडियो में हमने इसके कनेक्शन बताए हुए हैं, उसके बाद इसका प्रैक्टिकल किया हुआ है और उसके बाद हमने डायग्राम बना के आपको बताया गया है। तो इस वीडियो को एंड तक देखें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। आपको बताएंगे कि एक सॉकेट को पावर सप्लाई के साथ और इन्वर्टर के साथ कैसे चलाया जाता है। एक ही सॉकेट को दोस्तों इसको हम इन्वर्टर पर भी चलाएंगे और इसी सॉकेट को हम पावर सप्लाई से भी चलाएंगे। तो उसके लिए दोस्तों मेरे पास थ्री वे गैंग बॉक्स है, एक छः एम्पेयर की सॉकेट है, एक छः एम्पेयर का टू वे स्विच है और एक ऑन ऑफ वाला छः एम्पेयर का स्विच है, वन वे। पीछे से दोस्तों कुछ इस तरह से दिखता है। जे छः एम्पेयर की सॉकेट है और जे टू वे स्विच है छः एम्पेयर का और जे वन वे स्विच है छः एम्पेयर का। अब दोस्तों इस सॉकेट को हम इन्वर्टर से भी चलाएंगे और इसी सॉकेट को हम पावर सप्लाई से भी चलाएंगे। कई बार क्या होता है कि हमारे घर में जो बोर्ड लगा होता है उसमें उतनी जगह नहीं होती कि हम दो सॉकेट लगा सकें, तो हम एक ही सॉकेट को कैसे लगाएं, इसीलिए मैंने ये वीडियो बनाया है। कई बार जब हम हैवी चीज़ चला देते हैं तो इन्वर्टर आवाज़ करना शुरू कर देता है, तो हमें दौड़ के जाके उसका स्विच ऑफ करना पड़ता है। अगर आप ऐसा बोर्ड बना लोगे जहाँ जो आपके घर में बोर्ड लगा हुआ है उसके ऊपर ये कनेक्शन कर लोगे तो आपको ये प्रॉब्लम नहीं आएगी। जब आपको हैवी चीज़ चलानी, अगर आपने हैवी चीज़ चलानी हो तो आप उसको पावर सप्लाई के ऊपर कर सकते हो, और जब आपकी लाइट बंद हो जाती है, कोई नॉर्मल चीज़ चलानी हो, फैन वगैरह, तो आप उसको इन्वर्टर के ऊपर कर सकते हो। तो ये जो स्विच है ये इसका ऑन ऑफ होगा सॉकेट का। तो दोस्तों अब इसके हम कनेक्शन शुरू करते हैं। तो दोस्तों अब इसके कनेक्शन करते हैं। तो दोस्तों सॉकेट के तीन पॉइंट है। ये जो अर्थ वाला पॉइंट है इसको हमने छोड़ देना है, और जे वाला जहाँ पे न्यूट्रल लिखा हुआ है जहाँ पे हम न्यूट्रल वायर लगाएंगे ब्लैक कलर की। हमने कलर कोड का पूरा ध्यान रखा हुआ है कि आपको आसानी से पता चल जाए। और जब वीडियो के आखिर में दोस्तों हम आपको डायग्राम के हिसाब से भी एक बार बता देंगे। दोस्तों ये हम न्यूट्रल के लिए लगा रहे हैं, लेकिन अगर जे अगर आपके घर का बोर्ड है तो वहाँ पे न्यूट्रल पहले से लगी होगी।
इसको हमने अच्छी तरह से कस लेना है। अब दोस्तों जो फेस वाला लगाना है, फेस वाला हमने जहाँ पे लगाना है इस पॉइंट के ऊपर। फेस का हमने रेड कलर की वायर रखी हुई है। अब दोस्तों जो टू वे स्विच की ऊपर वाली, ऊपर वाला पॉइंट है वहाँ पे हमने इन्वर्टर की वायर लगा देनी है। इसको हम ग्रीन कलर की वायर लगा रहे हैं। अब दोस्तों जो टू वे स्विच है उसका जो सेंटर वाला पॉइंट है वहाँ पे हमने एक ब्लू कलर की तार लगा रहे हैं, जो इन दोनों की आउटपुट होगी। इसको दोस्तों हम स्विच के ऊपर वाली साइड लगा रहे हैं। अब दोस्तों ये जो सॉकेट का जे पॉइंट है और स्विच का जे पॉइंट है, हम जहाँ पे वायर लगा के सॉकेट में वायर लगा देंगे। अब दोस्तों सॉकेट के जो इस पॉइंट पे हम, तो दोस्तों हमारे जो कनेक्शन हैं वो हो चुके हैं। तो एक बार मैं आपको फिर से बता देता हूँ। तो हमने न्यूट्रल को दोस्तों इस न्यूट्रल वाले पॉइंट पे लगाया हुआ है और जो टू वे स्विच है उसके नीचे वाले पॉइंट पे हमने जो फेस लगाया हुआ है और जो ऊपर वाला पॉइंट है वहाँ पे हमने इन्वर्टर की वायर को लगाया हुआ है और जो सेंटर वाला पॉइंट है वहाँ से हमने स्विच के ऊपर वाली साइड पे लगाया हुआ है। आप नीचे भी लगा सकते हो, ऊपर भी लगा सकते हो। और नीचे से हमने इस सॉकेट को कनेक्शन दिया हुआ है कि जब स्विच हम ऊपर करेंगे तो इन्वर्टर का कनेक्शन जाएगा, जब हम नीचे करेंगे तो ये सॉकेट में फेस जाएगा। तो इस प्रकार दोस्तों ये स्विच, ये हमारा बोर्ड, पावर बोर्ड काम करेगा। तो अब हम इसकी टेस्टिंग करते हैं।
दोस्तों दोस्तों मैंने ये जो कनेक्शन है इस पावर बोर्ड के ऊपर कर दिए हैं। जैसे कि ये न्यूट्रल वायर है तो मैंने न्यूट्रल के ऊपर लगा दिया सॉकेट के इस पॉइंट के ऊपर। जो हमारी इन्वर्टर वाली वायर है, जो ग्रीन वाली, इसको मैंने ये हमारी इन्वर्टर वाली वायर है, ये देखिए जहाँ पे पेज को काटा हुआ है तो मैंने जहाँ पे कनेक्शन दिया हुआ है इन्वर्टर वाला, और जो फेस वायर है उसको मैंने जहाँ पे फेस पे लगाया हुआ है। अब हम इसकी टेस्टिंग करते हैं। टेस्टिंग के लिए दोस्तों अब मैं टू पिन प्लग जहाँ पे लगाऊंगा, तो दोस्तों ये स्विच इसका ऑन ऑफ है और इसको मैंने इन्वर्टर पे करता हूँ। ये इन्वर्टर पे चल रहा है और पावर सप्लाई जो है वो पीछे से हमारी बंद है। तो ये देखिए दोस्तों, ये पावर सप्लाई बंद है और ये इन्वर्टर पे चल रहा है और इसको हम ऑन ऑफ कर सकते हैं। दोस्तों हमारी पावर सप्लाई भी आ चुकी है, इसको हम ऑन ऑफ कर सकते हैं जहाँ से। अभी जो है पावर सप्लाई चल रही है और जहाँ पे इन्वर्टर है हमारा, तो ये सॉकेट अब दोनों पॉइंट पे चलेगी। अगर आपने हैवी चीज़ चलानी होगी तो आप पावर सप्लाई पे ऊपर कर सकते हैं और अगर आपने नॉर्मल चीज़ चलानी है तो उसको इन्वर्टर के ऊपर कर सकते हैं। दोस्तों अब हम आपको डायग्राम के हिसाब से बताते हैं कि ये हमारी सॉकेट है, इसके ऊपर वाले पॉइंट को हमने छोड़ देना है और जहाँ पे हमने न्यूट्रल लगानी है, और जो जे पॉइंट है टू वे स्विच का नीचे वाला पॉइंट जहाँ पे हमने फेस लगाना है, और जो ऊपर वाला पॉइंट है जहाँ पर हमने इन्वर्टर की वायर को लगाना है, और जो सेंटर वाला पॉइंट बच चुका है उसको हमने जो स्विच ऑन ऑफ है उसके ऊपर वाली साइड लगाना है, और जो नीचे वाला पॉइंट है ऑन ऑफ स्विच का उसको हमने सॉकेट के दूसरी ओर लगाना है। तो दोस्तों ये इसकी डायग्राम है, अगर आपको नहीं पता चलता तो आप ये डायग्राम के हिसाब से भी कर सकते हैं। ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके बताएं, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।